Hello friends, good morning. आज के इस वीडियो में बात करते हैं होम्योपैथिक की सर्वश्रेष्ठ मेडिसिन जो कि किसी भी होम्योपैथिक डॉक्टर द्वारा सबसे ज़्यादा उपयोग की जाती है और कई बीमारियों में बेहतरीन तरीके से काम करती है। शर्त बस इतनी सी है कि इस दवा को तभी लिया जाए जब इसका इंडिकेटर लक्षण आपसे मिले। एल इस बेहतरीन दवा का नाम है नक्स वोमिका। अब बात करते हैं नक्स वोमिका के 10 प्रमुख इंडिकेटर लक्षणों की जो इस प्रकार हैं। एक, काफ़ी दिनों से किसी बीमारी का इलाज एलोपैथिक दवा से करने के बावजूद आराम नहीं हो रहा हो। दो, ऐसे लोग जिनकी दिनचर्या में अधिक समय तक बैठना शामिल होता है या जो ऑफिस में काम करते हैं या जो फिजिकली बहुत कम एक्टिव रहते हैं। तीन, सुबह पेट साफ नहीं हो पाता है, दो से तीन बार वॉशरूम जाना पड़ता है, उसके बावजूद सेटिस्फैक्शन नहीं मिलता, कब्ज बना रहता है। चार, भोजन के एक घंटे बाद ऐसा लगता है कि भोजन पेट में पत्थर जैसा रखा हुआ है। पाँच, अपच डकार जैसी समस्याओं से आए दिन समस्या होती रहती है। छह, ऐसे लोग जो अपने आसपास से हमेशा सेटिस्फाइड नहीं रहते, किसी न किसी कारणों से खुद इरिटेट होते रहते हैं। सात, पेशाब की थैली में पेशाब भरी हुई है, लेकिन खुलकर नहीं आती है, बूंद बूंद टपकती है, खासतौर से अधिक उम्र के लोगों में। आठ, जब भी पेट में कुछ गड़बड़ी या अपच जैसी समस्या होती है तो उसके बाद सर्दी जुकाम के लक्षण आने लगते हैं। नौ, ऐसे लोग जो पहले कभी सेक्स में अधिक लिप्त रहते थे, लेकिन अब शरीर में कमजोरी आ गई है। दस, हवा का हल्का सा झोंका लगते ही ठंडी लग जाती है, सर्दी जुकाम जैसा बन जाता है। उपर्युक्त बताए गए दस लक्षणों में से तीन चार लक्षण अगर आपको मिलते हैं तो आप नक्स वोमिका दवा का जरूर सेवन करें। नक्स वोमिका तीस पोटेंसी की दवा चार बूंद रात सोने के पहले जीभ पर रखें। अगर जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thank you.